गाइस ये है Samsung Galaxy S20 FE और जब ये फोन रिलीज हुआ था तहलका मच गया था। जब ये फोन रिलीज हुआ था MKBHD, Linus Tech Tips, जितने भी बड़े रिव्यूअर थे सब इस फोन की बात कर रहे थे। बट आज 2023 आ गई है और ये फोन अभी भी अमेज़न पे अवेलेबल है। द ओनली डिफरेंस इज इस फोन को रिलीज होके बहुत सारा टाइम हो चुका है, इसका प्रोसेसर काफी पुराना हो चुका है। क्या अभी भी ये फोन आपके लिए लेना मैं रिकमेंड करूंगा या मैं इसका बड़ा भाई Samsung S21 FE recommend करूंगा? तो वीडियो पूरा ध्यान से देखिए ये इन्फॉर्मेशन जानने के लिए, और अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो इंश्योर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बिना किसी देरी के आगे बात करते हैं इस फोन के बिल्ड क्वालिटी के बारे में। अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूं, इसकी बिल्ड क्वालिटी एकदम सुपर्ब है। यहाँ पे कहीं पे भी आपको बिल्ड क्वालिटी में मेजर इश्यूज नहीं दिखेंगे। हाँ, एक बात है कि इसका जो अपडेटेड वर्जन है S21 FE वो थोड़ा ज्यादा प्रीमियम लगता है फील, टच एंड फिनिश में। उनके कंपैरिजन में ये थोड़ा सा चीपर लगता है, बट देन अगेन इसको जैसे मैंने कहा काफी टाइम हो चुका है। ये तो हो गई बैक साइड की बात। अगर मैं फ्रंट साइड की बात करूँ ना, ये किसी भी तरह से फ्रंट साइड में चीप पुराना नहीं लगता है। यहाँ पे जो स्क्रीन दी गई है, जेन्युइनली अगर आप इस प्राइस रेंज में बाकी कुछ फोन देखते हो, उन कुछ फोनों से भी बेटर यहाँ पे आपको स्क्रीन दिख जाती है। एंड वंस अगेन जो स्क्रीन है कंटेंट कंजम्पशन के लिए, as Samsung usually does it, बहुत प्यारी स्क्रीन है। यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। It looks absolutely stunning, absolutely beautiful, right. इसी के साथ जो टच सेंसिटिविटी है स्क्रीन की वो अभी भी बहुत अच्छी है। मतलब फोन को रिलीज होके काफी साल हो चुका है, सो आपको एकदम नॉच जो हाई रिफ्रेश रेट और हाई टच रिस्पॉन्स रेट वाले फोन्स मिलते हैं, ये उनमें से एक नहीं है। ऑब्वियसली यहाँ पे हाई रिफ्रेश रेट है but touch response rate high नहीं है। तब भी द स्क्रीन सीम्स एकदम स्मूथ, कोई भी मुझे प्रॉब्लम या इश्यूज नहीं आया है। जो आपका स्वाइप जेस्चर है वो बिल्कुल आराम से चल जाते हैं, there is absolutely no issue. अब इसके बाद बात करते हैं इसके एक और चीज की जो यूजुअली samsung फोन्स में काफी डिफरेंट होता है, वो है भाई इंटरनेट स्पीड्स। सो मैंने रियलाइज किया है काफी बार कुछ कुछ samsung फोन्स में ना इंटरनेट स्पीड कम होती है, बट यहाँ पे वैसा नहीं है। यहाँ पे वाईफाई का बिल्कुल सही इस्तेमाल करते हैं और मेरे को वाईफाई में बिल्कुल ब्रिलियंट स्पीड आती है। मैं एयरटेल का 300 एमबीपीएस का नेट यूज कर रहा हूँ and this gives better speeds than my iPhone. So बहुत बढ़िया चीज है यहाँ पे। सो कनेक्टिविटी के मामले में ये फोन अच्छा है। अगर आप कॉलिंग वॉलिंग कर रहे हो बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। कॉल वगैरह भी बहुत अच्छे से रिसीव करते हैं, लोगों को सुनाई देने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। इसके बाद इसके सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो हम सबको वन यूआई पता है कितना अच्छे से ऑप्टिमाइज, कितना अच्छे से बनाया गया है। ऊपर से इस फोन को और ज्यादा टाइम मिला है ऑप्टिमाइज होने के लिए। सो देन अगेन बहुत ही सुंदर ऑप्टिमाइजेशन है यहाँ पे, बिल्कुल स्मूथ चलता है phone. There is absolutely no issues here, right. But अब इसमें एक बट है, जब मैं बोलता हूँ नो इश्यूज हियर, वो है डे टू डे टास्क के लिए कि आप मैसेज कर रहे हो, व्हाट्सएप यूज कर रहे हो, स्नैपचैट यूज कर रहे हो, इंस्टाग्राम यूज कर रहे हो, बट अगर आप कोई भी हैवी टास्क करते हो जैसे फोटो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग, वहां पे ये फोन स्टटर करता है, there is absolutely no doubt. ऐसा नहीं होगा कि आपको लगेगा भाई कहाँ से पुराने जमाने का फोन में उठा के लेके आया, बट देन अगेन एज दिखता है। इसका जो प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन 865 वो काफी पुराना हो चुका है अभी, but then again it comes from a line of processor जो बा-, काफी बढ़िया चले हैं, जो हीट भी नहीं होते हैं। तो yes, this is a very very efficient phone. यहाँ पे एफिशिएंसी में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसी के साथ अगर मैं बात करूं इसके कैमरा की, तो इसका फ्रंट कैमरा काफी इससे महंगे फोन से बेटर लगता है एंड यहाँ पे फ्रंट कैमरा में आपको वाइड एंगल भी मिल जाता है, विच इज एब्सोल्युटली अमेजिंग। इसी के साथ इसके बैक कैमरा की मैं अगर बात करूं तो हाँ, कहीं ना कहीं बैक कैमरा में आपको इसका एज दिखता है, बट फॉर अ पर्सन जो ये प्राइस पे कर रहा है, I think this is one of the best cameras that you can get at this price points, right. Obviously इससे बेटर, इससे वर्स फोन्स हैं। यहाँ पे पिक्सल 6a है जहाँ पे आपको कैमरा बहुत ही बेटर मिलेगा, बट देन अगेन आप काफी ज्यादा लूज करोगे बाकी चीजों में, जैसे हाई रिफ्रेश रेट हो गया एंड बाकी सारी चीजें हो गई। And the thing is Pixel जब आप यूज करते हो ना, तो आपको वहां पे जो पिक्सल का यूआई है वो बहुत ज्यादा स्टॉक मिलता है। इन कंपैरिजन यहाँ पे आपको काफी हद तक कस्टमाइजेशन भी मिल जाते हैं। एंड samsung की जो एक्सेसरीज का लाइनअप है ना, वो काफी ज्यादा बेटर है देन पिक्सल। तो ये एक दो चीजें हैं जो आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है in comparison to other phone. Nothing phone 1 के भी मामले में नथिंग फोन 1 का जो चिपसेट है उससे बेटर चिपसेट ये है, 100% इज नो डाउट, राइट। तो यहाँ पे आपको नथिंग फोन 1 से बेटर परफॉर्मेंस मिल जाती है, ऑप्टिमाइजेशन भी यहाँ पे बहुत अच्छी है। अब एक सीरियस प्रॉब्लम इस फोन को लेने का सिर्फ यही होता है कि इसका अपडेट साइकिल खत्म होने वाला है। सो अपडेट के मामले में ये पीछे छूट जाएगा। इसका जो लेटेस्ट वर्जन है S21 FE, उसको अपडेट ज्यादा मिलेंगे। एक जगह जो यहाँ पे जो ये यहाँ पे अपने लेटेस्ट वर्जन से बेटर परफॉर्म करता है वो है गाइज इसका बैटरी बैकअप। इसका बैटरी बैकअप इसका जो लेटेस्ट वर्जन है उससे बेटर है। इसकी बैटरी ज्यादा टाइम लास्ट करती है, फ्रॉम मॉर्निंग टू नाइट आप आराम से इसको खींच सकते हो if you do day to day task in comparison to S21 FE, या आप जो उनका फ्लैगशिप लेवल S22 भी ले लो उसकी कंपैरिजन में ये थोड़ा बेटर काम करता है। So guys all in all अगर मैं बोलूँ 2023 में क्या ये फोन लेना चाहिए, तो इवन दो ये फोन इतना बढ़िया है, आई वुड सजेस्ट नहीं, for a very simple reason कि ये जो फोन है इसको रिलीज होके बहुत सारा टाइम हो चुका है एंड इसका update cycle nearly at the end है। तो ये फोन उन्हीं को लेना चाहिए जिनके ऊपर बहुत सारे बजट रिस्ट्रिक्शंस हैं या जिनको टिपिकली एक samsung का फोन लेना ही लेना है in the price range of 30,000। अब इसका जो नया वाला वेरिएंट है S21 FE वो भी आपको मिलता है एट 35, बट अगेन वो भी मैं आपको इतना ज्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा बिकॉज उसकी बैटरी थोड़ी प्रॉब्लमेटिक है। तो ये एक दो चीजें हैं जो आपको याद रखने की और ध्यान रखने की जरूरत है। अब जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, हम एक नथिंग फोन 1 का गिव अवे कर रहे हैं इस चैनल पे। अगर साइन अप करना है तो पिन कमेंट जरूर चेक कर लेना। That's all for today guys, I will see you in the next one.